जर्मनी के तानासा एडॉल्फ हिटलर ने अपने सासनकाल में यहुदियों पर किस तरह अत्याचार किये इस बात से दुनिया अंजान नहीं है। हिटलर ने गैस चैम्बरों में कैद कर करीब 60 लाख यहुदियों को मौत के घाट उदार दिया। आज का दिन हिटलर से खास तोर पर जुड़ा हुआ है। दरसल दुनिया से यहुदियों का नामों निसान मिटाने का ख्वाब देखने वाले हिटलर ने 30 अपरेल 1945 को सोवियत से नाओं से गिरने के बाद बरलिन में जमीन से 50 फिट नीचे एक बंकर में खुद को गोली मार कर आत्महत्या कर ली। इस दोरान उसकी पत्नी ने भी आत्महत्या कर ली थी। हिटलर के अजीज दोस्त और इटली के ताना साह बेनीटो मुसॉलिनी की दो दिन पहले ही इटली में निर्मम तरीके से हत्या कर दी गई। हिटलर को लोगों के हाथों मौत का सिकार होने का इतना डर था कि उसने अपनी मौत सुनिश्चित करने के लिए गोली मारने से पहले सायनाइट कैपसुल तक ले लिया। राष्ट्रों की सेनाएं फ्रांस की और जर्मनी में दाखिल हुई और जर्मन्स को बर्लिन से पीछे की और धकेलने लगी। जुलाई 1944 तक कई जर्मन सेने कमांडरों ने अपनी हार को स्विकार किया और हिटलर को सत्ता से हटाने की साजिस रजी ताकि सांती से बाचीत की जा सके। जन्वरी 1945 में बर्लिन के सोवियत संग के कपजे में जाने का डर पैदा होने लगा। ये देखकर हिटलर अपनी पतनी इवा ब्राउन के साथ अपने जीवन के आखरी दिन अपने बंकर में गुजारने के लिए निकल पड़ा। ये बंकर जमीन से 50 फिट नीचे मौजूद था और इसमें 18 कमरे मौजूद थे। इस बंकर में खुद की पानी और बिजली की सप्लाई थी। हलांकि खुद के पकड़े जाने से हिटलर बेचैन हो रहा था। हिटलर लगातार हर्मन गोरिंग, हेंडिक हिमलर और जोसेफ गोएबल्स जैसे करीबी लोगों से मुलाकात कर रहा था और उन्हें आदेश देता रह रहा था। वहीं उसने मौद से एक दिन पहले ही अपने गर्फ्रेंड इवा ब्राउन से सादी की। हिटलर ने अपने आखरी दिनों में एड्मिरल कार्ल डोनिट्ज को स्टेट हेट बनाया और जोसेफ गोएबल्स को चांसलर नूट किया। इसके बाद वह ब्राउन के साथ अपने नीजी क्वार्टर में रहने चला गया। लेकिन उसे लगातार सोवियत संग द्वारा पकड़े जाने का डर सता रहा था। इसके बाद हिटलर ने अपनी पतनी इवा ब्राउन और दोनों कुत्तों को साइनाविट का कैपसूल दिया, फिर इस कैपसूल को खुद भी खा लिया। इसके बाद उसने अपनी पतनी संगोली मार कर आत्मत्या कर ली। हिटलर की मौत के बाद उसके करीबी लोगों ने बंकर से उसका सो बाहर निकाला और उस पर पेट्रोल छिड़क कर आग लगा दी। वहीं जब सोवियत सेना बंकर में पहुँची तो उन्हें सिफ राख ही हाथ लगी। चलिए दोस्तों, कोराफलेक्स पर आज के इस वीडियो में इतना ही जानकारी आप तक पहुँचती रहे। उसके लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लें और फेस्बुक पेज को लाइक कर लें। साथी साथ अपने दोस्तों और इस्तेदारों के बीच इस वीडियो के लिंक को सेर भी करें। मिलते हैं एक और वीडियो में तब तक किप सर्चिंग फर नॉलेज एंड ट्राइ टू बी अ काइन परसंग।